कर्म का फल। एक बार एक गांव में कुछ ग्रामीण मिलकर एक सांप को मार रहे थे। तभी उसी रास्ते से संत एकनाथ जा रहे थे। भीड़ को देख संत एकनाथ भी वहां रुक गए। बोले, भाइयों, इस प्राणी को क्यों मार रहे हो? कर्मवश सांप है, यह भी तो एक आत्मा है। तभी भीड़ में खड़े एक युवक ने कहा, आत्मा है तो फिर काटता क्यों है? व्यक्ति की बात सुनकर संत एकनाथ ने कहा, तुम लोग सांप को बेवजह मारोगे तो वह तुम्हें काटेगा ही। अगर तुम सांप को नहीं मारोगे तो वह तुम्हें क्यों काटेगा? ग्रामीण संत एकनाथ का काफ़ी आदर सम्मान करते थे, इसलिए संत की बात सुनकर लोगों ने सांप को छोड़ दिया। कुछ दिनों बाद एकनाथ शाम के वक्त घाट पर स्नान करने जा रहे थे। तभी उन्हें रास्ते में सामने फन फैलाए एक सांप दिखाई दिया। संत एकनाथ ने सांप को रास्ते से हटाने का काफ़ी कोशिश की, लेकिन वह टस से मस न हुआ। आखिर में एकनाथ मुड़कर दूसरे घाट पर स्नान करने चले गए। उजाला होने पर लौटे तो देखा बरसात के कारण वहां एक गड्ढा हो गया था। अगर सांप ने ना बचाया होता तो संत एकनाथ उस गड्ढे में कब के समा चुके होते। इस तरह के और कहानी पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।